नमस्ते बच्चों, आज हम धरे रहो धीरज इस कविता का अगला और अंतिम भाग देखेंगे। दौड़, निकल आ घर से, देख बाहर हो रहा प्रकाश, निकलेगा सूरज निश्चय ही, होगी जय निश्चय ही। इस बांसुरी को देख रहे हैं, इसकी मधुर धुन सुनकर हर कोई मुग्ध हो जाता है, परंतु इसकी उस पीड़ा को कोई नहीं समझता जो इसने बांस से बांसुरी बनने में पाई है। पीड़ा सहकर ही इसमें से सुर निकलते हैं जो मन को शांति देते हैं। इसी प्रकार पत्थर से देवरूप बनने में छेनी और हथौड़े की मार सहनी पड़ती है, तभी उसकी पूजा होती है। बात यह है कि निर्माण के लिए स्वयं का टूटने का विज्ञान बहुत आवश्यक है। जब टूट कर चूर हो जाओगे तभी नया अस्तित्व पाओगे। अर्थात शक्ति पाने से पूर्व पीड़ा का भोग भोगना आवश्यक है। यदि पीड़ा से भागोगे तो शक्ति नहीं पाओगे। अभी यह आप पर निर्भर करता है कि आपको बांस बनकर रहना है या बांसुरी, पत्थर बनकर रहना है या प्रतिमा के रूप में सजना है। यह निर्णय आपका है। अगर आप अपना जीवन सार्थक करना चाहते हो तो नकारात्मक दृष्टि का त्याग कर सकारात्मक दृष्टिकोण का चुनाव करें। अब हम कुछ ऐसे व्यक्तियों के बारे में देखेंगे जिन्होंने संघर्ष कर हर चुनौतियों का सिर्फ सामना ही नहीं किया बल्कि उन पर विजय भी पाई है। लगातार हो रही असफलताओं से निराश हो होना नहीं चाहिए, क्योंकि कभी-कभी गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला खोल देती है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम भारत के पूर्व राष्ट्रपति और वैज्ञानिक थे। उन्होंने अंतर अंतरिक्ष और रक्षा के क्षेत्र में खास योगदान दिया था। भारत को बैलिस्टिक मिसाइल और लॉन्चिंग टेक्नोलॉजी में आत्मनिर्भर बनाने के कारण ही एपीजे अब्दुल कलाम का नाम मिसाइल मैन पड़ा। देश की पहली मिसाइल कलाम के देखरेख में ही बनी थी। एक मध्यम वर्ग से आने वाले कलाम ने अपनी शिक्षा के लिए अखबार तक बेचे थे। कलाम के संघर्ष भरे जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। उनके विचार आज भी युवा पीढ़ी को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। कलाम के विचारों को अपना कर आप भी अपना जीवन बदल सकते हैं।
जिंदगी जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष के कोई महान नहीं होता। जब तक न पड़े हथौड़े की चोट, पत्थर भी भगवान नहीं होता। इस महान फुटबॉल खिलाड़ी को सब जानते हैं। आज इसकी गिनती सफल खिलाड़ियों में की जाती है, लेकिन इस सफलता के पीछे बहुत बड़ा संघर्ष छिपा हुआ है। जब वह 10 साल के थे तब उन्हें ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी हुई थी। इस बीमारी पर बहुत सारा पैसा खर्च हो रहा था। इतना ही नहीं, बल्कि लियोनेल के ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जब उन्हें चुनाव करना था फुटबॉल या ज़िंदगी। लेकिन उन्होंने अपने सपने फुटबॉल का चुनाव किया और देखो, उसे उसके आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत ने उसे महानतम खिलाड़ी के कतार में बैठा दिया। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वही अक्सर मंजिल पर पहुँचते हैं। जैक मा अलीबाबा के संस्थापक हैं। उनकी गिनती आज के अमीरों में की जाती है। उनकी संपत्ति आज कुल एक अरब से भी अधिक है। इस सफलता के पीछे उनका बहुत बड़ा संघर्ष छिपा हुआ है। जब उन्होंने पढ़ना लिखना शुरू किया, तब उन्हें असफलता मिली। नौकरी ढूँढने की कोशिश की, तब उसमें भी असफलता ही मिली। एक बार उन्होंने केएफसी में नौकरी करने के लिए अर्जी दी थी। उसमें कुल 24 आवेदक थे। उनमें से कुल 23 को नौकरी मिल गई, एक ही को नहीं मिली और वे थे जैक मा। एक दिन वह अपने दोस्त के घर गए थे। वहीं पर उन्होंने पहली बार इंटरनेट का इस्तेमाल किया। इंटरनेट के द्वारा उन्हें पता चला कि इंटरनेट पर चाइना के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। यह देख उन्हें एक तरकीब सूझी। जिस तरह से फ्लिपकार्ट, अमेज़न होता है, उसी तरह से उन्होंने अपने देश के छोटे बड़े व्यवसायों को अपनी वेबसाइट से जोड़ा और उसे चाइना येलो पेज नाम दिया। लेकिन आर्थिक कठिनाइयों की वजह से उन्हें बहुत नुकसान हुआ, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और नई वेबसाइट शुरू की। उसका नाम उन्होंने अलीबाबा डॉट कॉम रखा। यही वेबसाइट आगे चलकर संसार की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी बनी। इससे हमें यही सीख मिलती है कि वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। इस समय पर मुझे तनवीर गाजी की यह कविता याद आ रही है, तू चल।
तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, समझ न इनको वस्त्र तू, ये बेड़ियां पिघाल के बना ले इनको शस्त्र तू, बना ले इनको शस्त्र तू। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी? ये पापियों को हक नहीं कि ले परीक्षा तेरी, कि ले परीक्षा तेरी। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है। तू आरती की लौ नहीं, तू क्रोध की मशाल है, तू क्रोध की मशाल है। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चुनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कपकपाएगा। अगर तेरी चुनर गिरी तो एक भूकंप आएगा, तो एक भूकंप आएगा। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है? तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। इस कविता में नए शब्द आए हैं, जैसे धीरज, धैर्य, सब्र, सघन, घना, गहरा, खोखला, पोल, भीतर से खाली, संशय, संदेह, हिचक। दैत्य यह शब्द धरे रहो धीरज इस कविता में आया है। उसका अर्थ है भीमकाय व अत्यंत बलशाली मनुष्य, असुर जो देवताओं के शत्रु माने जाते हैं। आपके लिए स्वाध्याय है, कविता आपको अच्छी तरह से पढ़नी है। कविता के नीचे दिए गए प्रश्नों के जवाब लिखने हैं। अब आपको हमें कमेंट करके बताना है कि इस लॉकडाउन में आपने खुद को सकारात्मक रखने के लिए क्या किया। अगली बार फिर से नए पाठ के साथ मिलेंगे। और हाँ, इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।